Hello friends, मैं हूं रबीउल, आप देख रहे हैं RK culinary. Friends, आज जो हम बनाने वाले हैं ग्रिल चिकन शेजवान विंगलेट्स, तो किस तरीके का बनता है, बनने के बाद इस तरीके का दिखेगा आपको। तो बनाने के लिए क्या क्या लगेगा, चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले चिकन विंगलेट्स लेंगे हम, 8 से 10 पीस चिकन विंगलेट्स लेंगे और उसको साइड से अच्छे से काट के उसको इस तरीके से मार्क कर लेंगे। उसके बाद में उसके मार्नेशन के लिए जो हम इस्तेमाल करने वाले हैं, salt, garlic chop, ginger chop, lemon juice, black pepper, tasting powder, half teaspoon sugar, vegetable oil, हल्का सा मैदा। क्योंकि मैदा इसलिए इस्तेमाल करेंगे क्योंकि जब हम मार्नेशन लगाएंगे ग्रिल करते वक्त उसमें पकड़ना चाहिए अच्छी तरीके से उसका फ्लेवर, तो इसलिए हल्का सा मैदा इस्तेमाल करेंगे। अब इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे क्योंकि विंगलेट्स में हमने काटते वक्त हल्का सा मार्क कर चुके हैं, तो उसमें मसाला का अंदर पंच रहेगा। तो जब ग्रिल करेंगे हम इसको तो उसके अंदर जो है फ्लेवर आराम से हम जाएगा। तो इस तरीके का पहले इसको अच्छे से मार्नेशन कर लेंगे, उसके बाद हम ग्रिल में बढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
अब जो है हम ग्रिल करने का स्टार्ट करेंगे। इसके अंदर जो फ्लेवर है, हमने गार्लिक का फ्लेवर दिया है, वो काफ़ी शानदार रहने वाला है। अब इसमें जो है हल्का सा तेल इस्तेमाल करना है, ऊपर से डालना है। इसको थोड़ा कवर करके हम अब कुक करेंगे, क्योंकि विंगलेट्स का साइज़ जो है काफ़ी बड़ा है और वो देखने में काफ़ी बड़ा भी है। तो उस तरीके से अगर हम इसको ओपन इसमें ग्रिल करेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा और कलर भी सही से नहीं मिलेगा। अगर हम इसको कवर करके पकाते हैं तो गर्म में जो है जल्दी टेम्परेचर इसका जो है जल्दी होने का चांस है और अच्छी तरीके से हो जाता है। अब है जो हम इसको हल्का से पलटेंगे।
विंगलैंड जो है चिकन का जो मेन जो पार्ट होता है, विंगलैंड में काफ़ी फैट होता है। इसके अपने आप जो है ऑयल जो है अपने आप रिड्यूस हो जाता है इसी फैट से। हल्का सा हमें डालना है, उसके बाद में ऑयल, उसके बाद में जो है ये अपने आप उसी तेल से ये पकना शुरू हो जाता है। अगर आप देखें तो उसी तेल में जो है ये पकना चालू हो जाएगा। ये जो है अच्छी तरीके से अब ग्रिल हो चुका है। इसके अंदर से जो है काफ़ी फैट जितना होता है विंगलैंड्स के अंदर, चिकन विंग्स हमेशा फैटी होता है, तो इसका जितना इसके अंदर जो फैट था हमने निकाल दिया है। तो ग्रिल करते वक्त इसमें से हल्का सा ऑयल हमने डाला था आपके सामने। आप देखो इसमें कितना ऑयल आ चुका है, देखिए इसमें अब काफ़ी ऑयल आ चुका है। तो इसके अंदर जो जितना भी फैट था वो फैट इसके अंदर मेल्ट हो चुका है। तो आप हम इसी फैट के ऑयल से उसमें सॉस बनाएंगे जो काफ़ी रिचनेस अच्छा टेस्ट होगा। तो अब हम इसी में सॉस इसका फिल करेंगे। अब इसी में जो है हम उसमें सॉस बनाएंगे। तो सबसे पहले जिंजर का इस्तेमाल करेंगे हम। सबसे पहले चॉप जिंजर, चॉप गार्लिक, थोड़ा सा बारीक चॉप ऑनियन। अब इसको हम अच्छे तरीके से इसको गोल्डन कलर में कर लेंगे।
विंगलेंट्स का जो ऑयल निकला हम उसी में ये जो सौटे कर रहे हैं काफ़ी टेस्टफुल होने वाला है, क्योंकि फैट रिचनेस होगा और ऊपर से टोमेटो सॉस, Schezwan sauce का स्पाइसी और स्वीटनेस जो है काफ़ी शानदार टेस्ट फील करेगा। हल्का सा ब्लैक पेपर और रेड क्रश चिल्ली हमने इस्तेमाल किया है, काफ़ी शानदार होने वाला है।
अब जो है ये काफ़ी दिख रहा है, यम्मी दिख रहा है, स्पाइसी स्वीट एंड थोड़ा सावरनेस के लिए जो टोमेटो केचप हमने यूज़ किया है, स्पाइसी के लिए schezwan sauce और क्रश रेड चिल्ली जो हमने इस्तेमाल किया है, तो काफ़ी यम्मी होगा ये। अब हल्का सा इसमें जो है प्याज का पत्ता डालेंगे, हरा प्याज का पत्ता। इसकी भी एक अलग ट्रिक होती है, अलग खुशबू होता है, तो ये जितना इसमें फ्लेवर में मिलेगा तो काफ़ी शानदार दिखेगा। तो ये जो है हमारा रेडी हो गया है। तो बारबेक्यू विंगलेट्स जो है शेजवान चटनी के साथ कॉम्बिनेशन काफ़ी शानदार होता है। तो हमने जो बनाया है काफ़ी यम्मी टेस्ट है, तो आप इसको देख सकते हैं, इस तरीके से आप बनाएं और काफ़ी शानदार ये होगा। तो ये है हमारा बारबेक्यू शेजवान विंगलेट्स, काफ़ी यम्मी टेस्ट के साथ है। ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट्स करें। चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट्स करें। अगर दोस्तों हमारे चैनल पे पहले से जुड़े हैं तो लाइक और कमेंट्स ना करना भूलें। आप लोग का हर कमेंट्स का रिप्लाई करता हूं, तो इसका भी रिप्लाई ज़रूर करूंगा। आप लोग को टेस्ट कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स करें बना के घर में। तो चलिए प्लेटिंग करते हैं। प्लेटिंग की और काफ़ी टेस्टफुल है ये। अब जो है हम इसको प्लेटिंग कर लेंगे अच्छी तरीके से।